हर वर्स प्रीज पर 26 जनवरे का पर बड़े उत्साह से मनाया जाता है इसकी तियारियां कई दिन पहले ही सुरू हो जाती है हर वर्स की वांती इस वर्स प्री 26 जनवरे की तियारियां जोरों से है रिज को भूद अच्छे ढंग से सजाया गया है शामीना, जंडे, आदी सभी अच्छी तरह से लगाये गये हैं हर वर्स की वांती जहांकियों का भी आयोजन किया जाएगा और जहांकिये अच्छी तरह से आज तियार कर ले गई हैं लोग आते जाते इन जहांकियों को देख रहे हैं और खुश भी हो रहे हैं यह जहांकियां कल सब रीच पर आएंगी और महां से इनका प्रदर्शन होगा भीड प्रजनन उनका उत्पादन के बारे में भी जहांकि बना ही गई हैं स्टार्टप चोकी प्राइम मिनिस्टर का एक कार्यक्रम है इसको भी हिमाचल में दर्शाया जा रहा है हिमाचल विदूत परदेश के नाम से भी जाना जाता है और विदूत यानि HPSCB की जहांकी ना हो तो यहां Republic Day में अधूरा ही रह जाएगा लोग आज भी मालो और आसपास में खुम रहते लेकिन मजदूत भी अपना काम कर रहते देवी देवताओं की जहांकी और उनकी यात्राय निकला तक्रिव में रोज ही नजर आता है रिजबर लोग आज ही काभी आनंद उठा रहते दिन भर बादल थे लेकिन वर्षा नहीं होई जैसा कि अनुमान था सामने इंद्रा गांधी जी का मुते जिनों ने परदेश को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया था उन्हीं के कारेकाल में हिमाचल पूर्ण राज्य का दर्जा पाप आया था आज हंडा उता रहा है इसको नया रूप दिया जा रहा है क्योंकि कल जब रिपब्लिक टे बनाया जाएगा तो यहां अपनी शान में होगा त्यारियें जोर पर हैं लोग इन त्यारियों को भी देख रहे हैं और इसका आनंद भी ले रहे हैं लेकिन अर्ष असली कार्यक्रम कल होंगे लेकिन यहां एक दूसरा स्वरूप भी है दो महलाएं अपने रोजगार में लगी हुई हैं और श्रम का कार्य कर रहे हैं इन्हें क्योर अपने रोजगार और अपने ध्यारी से ही ज़्यादा मतलब है यह असली मेहनत करने वाली महला है इन्हें मेरा सलाम है यह में नहें नहें